Hey guys, welcome to my YouTube channel. My name is Jay Sahu and let's start. Hi guys, welcome. कैसे हो आप लोग? और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि porn dekhne ke faide क्या है, porn देखने से बेनिफिट क्या होती है और porn देखने से हमारे लाइफ में वो किस तरीके से असर करता है। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो कुछ साइंटिस्टों और स्टैटिस्टिशियंस का मानना है कि जो पहले से अभी जो सेक्स क्राइम हो रहे हैं ना, वो porn की वजह से डिक्रीज़ हो गए हैं। तो ये एक अच्छी बात है। और porn देखने से हमें जो इंस्पायर होती है फैंटेसी की, तो जो ये फैंटेसी हम सोचने लग जाते हैं, एक्सपीरियंस करने लग जाते हैं ना, तो ये एक तरीके से हमारे हेल्थ के लिए अच्छी होती है। और porn देखने से इनकरेज होता है मास्टरबेशन को, यानी मास्टरबेशन हमें करने का मन लगता है, मास्टरबेट, तो ये हेल्थ के लिए अच्छी होती है गाइस। इसे करने से कुछ और एक्स्ट्रा नहीं होता कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बल्कि इससे फ़ायदे ज़्यादा है। हमें फर्टिलिटी इंक्रीज़ होती है, जिसके कारण हम रिप्रोडक्ट रिप्रोड्यूस अच्छे से कर पाते हैं, स्ट्रेस जो है पूरे ख़त्म हो जाते हैं और सेक्सुअल जो टेंशन रहता है ना वो ख़त्म हो जाता है और इसके कारण हम अच्छे से सो पाते हैं, स्लीप बेटर कर पाते हैं। मास्टरबेट करने से हमें नींद भी अच्छी आती है रात को, तो ये ये अच्छी बात है। और porn देखने से हमें मैथ में बेटर होते हैं। ये कैसे होते हैं कि कुछ रिसर्च रिसर्चर्स ने मैन को फोर्स किया कि वो सेमी इरोटिक फ़ोटोज़ देखे और कुछ को उन्होंने नहीं दिखाया, तो जिनको नहीं दिखाया वो मैथ्स में अच्छा परफॉर्म कर पा रहे थे, क्योंकि उनमें जो है पूरा मेंस कॉर्टिसोल होता है ना, वो हाफ हाफ में कम हो गया। जो मेंस कॉर्टिसोल होता है कि स्ट्रेस हार्मोन होता है, तो जितना स्ट्रेस कम होगा, लोअर स्ट्रेस होगा, हम उतनी फोकस कर पाएंगे, कंसंट्रेशन हम बेटर कर पाएंगे। और porn देखने से हमें यह भी कि रिलेशनशिप वाले को बेनिफिट मिलती है, रिलेशनशिप को पकड़ के रखता है कि सेक्सुअल रिलेशनशिप होते हैं, सेक्सुअल एक्टिविटीज़ जो नहीं करनी पाती है, कैसे करनी पाती है, ये porn देख के हमें पार्टनर के साथ वो कर सकते हैं। और porn डिज़ायर को नॉर्मल कर देता है। कभी कभी आप सोचते हो कि यार ये मैं ऐसा क्यों सोचता हूँ, क्या ये मेरे साथ होता है? तो नहीं, ये फ्रेंड्स सबके साथ होता है। तो you are absolutely fine, you are okay. और porn ना सबसे अच्छी बात ये है कि ना porn से ना हमें लर्निंग मिलती है। लर्निंग मिलती है कि कई लोग को पता नहीं होता कि सेक्सुअल एक्टिविटीज़ कैसे करें या किड्स जो है प्रोड्यूस कैसे करें, तो उनके लिए बहुत ही प्लस पॉइंट है और ये अच्छी चीज़ें उनको लिए। तो this are the thing guys. अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो हमारे चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को दबाओ हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।